Hey guys what's up, कैसे हैं आप लोग? और आज मैं बात करने वाला हूं आपसे टैक्स के एमसीक्यूज के बारे में। राइट सर, सबसे पहले हम लोग चर्चा करेंगे कि क्या स्कीम है, कैसे हम इसमें आगे बढ़ने वाले हैं। So it's a trial attempt from my side. Three months रह गए हैं सर अप्रॉक्सीमेटली आपके एग्जाम्स में, मई में अगर आपके एग्जाम्स हैं, और मैं बात कर रहा हूँ CA IPCC वाले स्टूडेंट्स से, राइट। और इन तीन महीने में अगर हम लोग सर कुछ अच्छे काम करें तो डेफिनेटली सर हम लोग बड़े अच्छे नंबर स्कोर कर सकते हैं अपने CA IPCC के एग्जाम्स में। क्योंकि मैं सर अपनी स्पेशलाइजेशन पे बात करूंगा तो सर मैं Taxation में सबसे ज़्यादा घिरा रहता हूं बच्चों को पढ़ाने में, तो मैंने सोचा क्यों ना बच्चों के लिए कुछ अच्छा सा और किया जाए, और उसी के चलते सर मैंने एक थॉट दिया है। I hope आप लोग इसे मेरा साथ देंगे और हम लोग बहुत आगे जाएंगे इसके अंदर। थॉट ये है कि सर क्यों ना आप लोगों से बहुत सारे एमसीक्यूज पूछे जाएं जिसको आप लोग वीडियोस में देखते भी रहें, सीखते भी रहें और एग्जाम में वो आपके काम भी आए, राइट। तो इन तीन महीने में मैं कोशिश करूंगा, पहली कोशिश तो मेरी ये है कि इनकम टैक्स के बेसिक्स के आपसे मैं ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस पूछूं, एमसीक्यूज पूछूं, ताकि आप लोग उसमें काफ़ी अच्छे से अपने आप को ट्रेन कर पाएँ। अब सिर्फ बेसिक्स का प्रॉमिस करते हैं, और अगर समय मिलता रहा तो इन तीन महीने में मैं आपको एमसीक्यूज पूछ पूछ के पूछ पूछ के पूछ पूछ के परेशान कर दूंगा। चलिए, अब इसमें मुझे सबसे ज़्यादा मदद चाहिए आपकी, और मुझे चाहिए आपकी तरफ से भरपूर पार्टिसिपेशन, क्योंकि अगर आप देंगे पार्टिसिपेशन तो डेफिनेटली सर हम लोग कर पाएंगे कुछ अच्छा। और पार्टिसिपेशन बहुत सारे तरीके से मैं आने वाले समय में आपको समझाऊंगा। पहली बात तो सर आंसर ज़रूर लिखिए कमेंट बॉक्स में, अपने मार्क्स ज़रूर लिखिए कमेंट बॉक्स में, और उसके बाद भी दो तीन तरीके और हैं कैसे आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं अच्छे तरीके से और सबसे ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं, राइट। सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव इसका क्या रहेगा, is to prepare you for your for your upcoming CA IPCC exams. जो भी आपके सर एग्जाम्स हैं उसको प्रिपेयर करने में आपकी मदद हो पाए तो बहुत ही अच्छा है सर, और आप लोग अगर कुछ सीख पाएँ तो मज़ा ही आ जाएगा, राइट। हम लोग कोशिश करेंगे सर आपसे पाँच से दस एमसीक्यूज पूछें। अभी ये डेली लिखा है बट इस पर एक स्टार लगा हुआ, आप लोग एज्यूम कर लो कि स्टार लगा है। अगर सीरीज़ आप लोगों को अच्छी लगी तो, अगर मेरे पास समय रहा तो हम इस सीरीज़ को ज़रूर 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 कंटिन्यू करेंगे, राइट। आपको क्या करना है सर, आपने अपने क्वेश्चंस के आंसर्स और अपने जो मार्क्स हैं वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और साथ ही साथ दूसरों की भी मदद करिएगा, राइट। दूसरों की मदद कैसे करेंगे? किसी स्टूडेंट को कोई डाउट है तो आप ज़रूर ले सकते हैं और आप उनसे बातचीत कर सकते हैं और उन्हें कन्विंस कर सकते हैं कि क्यों ये आंसर है, उन्हें लॉजिकल रीजनिंग दे सकते हैं कि क्यों ये आंसर है, राइट। एक दूसरे को गाली मत दीजिएगा, मजाक मत कीजिएगा, अच्छे से रहिएगा, घुल मिल के सारी पढ़ाई करेंगे। और हाँ, कोई भाई मुझसे कोई प्रेजेंटेशन में गलती हो जाए तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिएगा, राइट गाइज। तो ये सीरीज, ये वाली सीरीज शुरू हो रही है आज से, और इस वीडियो के बाद ही मैं आपको दूंगा एक एमसीक्यू टेस्ट छोटा सा, साथ साथ में उसके आंसर्स भी आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा, और आप लोग भी प्लीज नीचे कमेंट बॉक्स में डिस्कस करिएगा। कोशिश ये होनी चाहिए कि मेरे आंसर देने से पहले आप लोग वीडियो को पॉज करें, उसका आंसर अपने पास शीट में लिखें और तब आप आगे बढ़ें, राइट। चलिए, thank you very much guys, and yes, stay connected on this channel with me, and we are going to rock for sure. हम लोग बहुत मजे करने वाले हैं, बहुत पढ़ाई करने वाले हैं, बहुत सारी और बातें करने वाले हैं। Thank you very much once again, stay connected, stay ahead, जय हिंद। और हाँ, सीखते रहें, क्योंकि सीखना बंद तो जीतना बंद।